किसी ने कितने कमाल की बात कही है कि संसार का सबसे सुरक्षित बीमा है परमात्मा पर भरोसा। बस याद रखें और अच्छे कर्मों की किश्तें भरते रहें। सारी दुनिया आपके सामने झुक जाए ऐसी दुआ कभी ना मांगना, लेकिन दुनिया की कोई भी ताकत आपको झुका ना सके ये दुआ जरूर मांगना। जो जुल्म के जरिए इज्जत चाहता है, ईश्वर उसे इंसाफ के जरिए जलील करता है। संदेह समस्याओं के पर्वत का निर्माण करता है और विश्वास उस पर्वत से निकलने के मार्ग का निर्माण करता है। परिवार को मालिक नहीं माली बनकर संभालो। जो ध्यान तो सबका रखता हो पर अधिकार किसी पर ना जताता हो। कोई सराहना करे या ना, दोनों ही अच्छे हैं, क्योंकि प्रशंसा प्रेरणा देती है और निंदा सावधान होने का अवसर। गुजरे हुए कल को याद करके कुछ असूल बना लो, आने वाला कल बेहतर हो जाएगा। जीवन में किसी को रुलाकर हवन भी करवाओगे तो भी कोई फायदा नहीं, और रोज किसी एक इंसान को हंसा भी दिया तो आपको अगरबत्ती जलाने की भी जरूरत नहीं। इंसान चेहरा तो साफ रखता है जिस पर लोगों की नजर होती है, पर दिल साफ नहीं रखता जिस पर परमात्मा की नजर होती है। जीवन में सब अच्छा हो ऐसा कभी होता ही नहीं। अच्छा बुरा दोनों को मिलाकर ही जीवन बनता है। अच्छे बुरे दोनों तरह के लोग जीवन में आते हैं। सभी का धन्यवाद करते चलिए। धन्यवाद उन लोगों का जो मुझसे नफरत करते हैं, क्योंकि उन्होंने मुझे मजबूत बनाया। धन्यवाद उन लोगों का जो मुझे प्यार करते हैं, क्योंकि उन लोगों ने मेरा दिल बड़ा किया। धन्यवाद उन लोगों का जो मेरे लिए परेशान हुए और उन्होंने मुझे बताया कि वो मेरा कितना ख्याल रखते हैं। यही प्रार्थना सदा उस ईश्वर से करना कि हे मेरे ईश्वर, अगर आपका कुछ तोड़ने का मन करे तो मेरा गुरूर तोड़ देना, अगर आपका कुछ जलाने का मन करे तो मेरा क्रोध जला देना, अगर आपका कुछ बुझाने का मन करे तो मेरी घृणा बुझा देना, और अगर आपका कुछ मारने का मन करे तो मेरी इच्छाओं को मार देना।
काबू में रखिए प्रार्थना के वक्त अपने दिल को, खाना खाते वक्त अपने पेट को, किसी के घर जाते वक्त अपनी आंखों को, और काबू में रखिए पराया धन देखकर अपने लालच को। हमें अच्छा या बुरा जीवन नहीं दिया जाता, हमें तो बस एक जीवन दे दिया जाता है जिसे अच्छा व बुरा बनाना हमारे ही हाथों में होता है। जीवन वो नहीं जो हमें मिला है, जीवन तो वो है जो हम बनाते हैं। जानते हो दुनिया की सबसे मजबूत चीज क्या है? एक शांत व्यक्ति का मन। सुख का अर्थ है जो है उसका आनंद लेना, और दुख का अर्थ है मुझे और चाहिए। वादा करने से पहले एक बार जरूर सोचे, साथ देने से पहले दो बार जरूर सोचे, बात से मुकरने से पहले तीन बार जरूर सोचे, और रिश्ता तोड़ने से पहले चार बार जरूर सोचे। हो सके तो किसी से जलना मत, क्योंकि ऊपर वाला जिसे देता है उसे अपने खजाने से देता है, तुमसे छीन कर नहीं। माना कि आईने की कीमत हीरे से कम है, लेकिन हीरा पहनने के बाद ढूंढते तो सभी आईने को ही है। हर चीज का अपना महत्व होता है। ऐसे ही अपने जीवन में सभी को संभाल कर रखिए, सभी की अपनी अपनी महत्वता है। ऐसे व्यक्तियों को सदा संभाल कर रखिए जिसने आपको ये तीन चीजें दी हो, समय, साथ और समर्पण। गलत लोग सभी की जिंदगी में आते हैं, पर यही लोग सही सबक देकर जाते हैं। कोई हमारा बुरा करे ये कर्म उसका, हमसे किसी का बुरा ना हो ये धर्म हमारा। जिंदगी में एक बात तो हमेशा याद रखो, जो चीज आप कमा सकते हो उसे दूसरों से मांगना बंद करो। आप अपना भविष्य नहीं बदल सकते, मगर अपनी आदतों को तो बदल ही सकते हो, क्योंकि बदली हुई आदतें ही आपके भविष्य का निर्माण करती है। दोस्तों, आपसे फिर मुलाकात होगी ऐसी ही प्रेरणादायक वीडियो के साथ। हमसे जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।